हेलो स्टूडेंट्स, ई व्याख्यान श्रृंखला के अंतर्गत आज का टॉपिक है पर्वत निर्माण के प्रमुख सिद्धांत, माउंटेन बिल्डिंग थ्योरीज, जिसमें प्रथम सिद्धांत है कोबर का पर्वत निर्माणक भूसन्नति सिद्धांत। जर्मन विद्वान कोबर ने संकुचन शक्ति पर आधारित अपने द्विपक्षीय सिद्धांत में बताया कि सबसे पहले पृथ्वी में संकुचन के कारण ही भूसन्नतियों का निर्माण हुआ है। कोबर का पर्वत निर्माणकारी सिद्धांत इन्होंने 1923 में प्रतिपादित किया है। कोबर ने बताया कि प्रत्येक भूसन्नति के किनारों पर स्थित कठोर स्थलखंडों से अनाच्छादन द्वारा उत्पन्न मलबे के भूसन्नति में धीरे धीरे जमा होते रहने और दबाव पड़ने के कारण तली में लगातार धसाव होते रहने से उनकी गहराई भी बढ़ती जाती है। कोबर ने बताया कि जब भूसन्नति भर जाती है तब अत्यधिक भार के कारण उत्पन्न क्षैतिज संचलन द्वारा भूसन्नति के दोनों किनारे अर्थात अग्र प्रदेश फोरलैंड एक दूसरे की ओर सरकने लगते हैं। फलस्वरूप संपीड़न बल के कारण मलबे में मोड़ अर्थात फोल्ड्स पड़ने से भूसन्नति के दोनों किनारों पर दो वलित पर्वत श्रेणियों का निर्माण होता है, जिन्हें रैंड कैटेन कहा जाता है। आगे चलकर कोबर ने बताया कि जब संपीड़न बल अधिक हो जाता होता है तब भूसन्नति का समस्त मलबा वलित होकर पर्वत श्रेणियों का रूप धारण कर लेता है और जब संपीड़न बल सामान्य होता है तब भूसन्नति का बीच का भाग वलन से अप्रभावित रहता है, जिसे स्वाशिनबर्ग अथवा मध्यपिंड कहा जाता है। कोबर ने बताया कि टेथिज भूसन्नति के उत्तर में स्थित यूरोप के स्थल भाग तथा दक्षिण में स्थित अफ्रीका के स्थल भाग के एक दूसरे की ओर सरकने से ही अल्पाइन पर्वत श्रृंखलाओं का निर्माण हुआ है। अफ्रीकी स्थल भाग के उत्तर की ओर सरकने से पिरेनीज, मुख्य आल्प्स, कार्पेथियंस, बाल्कन, काकेशस इत्यादि पर्वतों का निर्माण हुआ है, जबकि यूरोपीय स्थल भाग के दक्षिण की ओर सरकने से एटलस, एपिनाइन, डिनाराइड इत्यादि पर्वतों का निर्माण हुआ है। कोबर ने बताया कि इयोसीन युग में टेथिस भूसन्नति के उत्तर में स्थित अंगारालैंड और दक्षिण में स्थित गोंडवाना लैंड के एक दूसरे की ओर सरकने से हिमालय एवं कुनलुन पर्वत श्रेणियों की उत्पत्ति हुई है। कोबर द्वारा वर्णित मध्यपिंड के आधार पर उत्पन्न विश्व की कुछ प्रमुख वलित पर्वत श्रेणियां निम्न प्रकार है। पर्वत श्रेणियों के नाम, जिसमें प्रथम कार्पेथियंस एवं दिनारिक, इनके मध्य मध्यपिंड का नाम है हंगरी का मैदान। दूसरा पिरेनीज एवं एटलस के मध्य मध्यपिंड का नाम है रूम सागर। इसी प्रकार तीसरा टॉरस एवं पॉन्टिक पर्वत श्रेणियों के मध्य अनातोलिया का पठार स्थित है। चौथा एल्बुर्ज एवं जैग्रोस पर्वत श्रेणियों के मध्य ईरान का पठार स्थित है। और अंत में हिमालय एवं कुनलुन पर्वत श्रेणियों के मध्य तिब्बत का पठार स्थित है। पर्वत निर्माण का दूसरा सिद्धांत है दिल्ली का महाद्वीपीय फिसलन सिद्धांत, continental sliding theory of Daly. Daly ने अपने सिद्धांत का प्रतिपादन 1926 में किया था। मुख्यतः गुरुत्वाकर्षण बल पर आधारित अपने सिद्धांत में डेली ने बताया कि पृथ्वी की उत्पत्ति के शीघ्र बाद तरल पृथ्वी के ऊपर ग्रेनाइट चट्टान से निर्मित एक गैस पपड़ी, एक ठोस पपड़ी अथवा आद्य परत प्रिमिटिव क्रस्ट का निर्माण हुआ। ठीक इसी समय भूमध्य रेखा एवं ध्रुवों के आसपास स्थल भाग गुंबद के रूप में उभरे हुए थे और उनके मध्य एक जलीय भाग फैला हुआ था। डेली ने बताया कि स्थलीय गुंबदों के अपरदन से प्राप्त मलबे का जलीय भाग में जमने से एक भूसन्नति का निर्माण हुआ और मलबे के भार में निरंतर वृद्धि होने से उसकी तली में धसाव होने लगा। डेली ने बताया कि भूसन्नति की तली में निरंतर धसाव होने से पार्श्विक दबाव पड़ने के कारण गुंबदों का विस्तार होने लगा। विस्तार के फलस्वरूप गुंबदों का अवसाद फैलने लगा और उनके भार में कमी आने लगी। आगे चलकर आगे चलकर डेली ने बताया कि गुंबदों के भार में कमी आई को पूरा करने के लिए पृथ्वी के आंतरिक भाग में इन गुंबदों के नीचे की ओर अवसाद का भाव प्रारंभ हो गया, जिससे गुंबदों के भार में पुनः वृद्धि होने लगी। अंत में डेली ने बताया कि गुंबदों के भार में पुनः वृद्धि होने से दबाव भी अधिक होने लगता है, जिससे गुंबद बड़े बड़े टुकड़ों में टूटकर भूसन्नति की ओर फिसलने लगता है और अंततः गुंबदों के टुकड़ों से भूसन्नति पर दबाव पड़ने के कारण मलबा वलित होकर पर्वत का रूप धारण कर लेता है।